बिस्मिल्ही रह्मान रहीम, असलाम लेकूम नाजरीन तुम गबराते क्यों हो मकदर के फैसलों से? क्या तुम नहीं जानते तुम्हारा रब कितना गफूर रहीम है? अगर वो दिन को रात और रात को दिन करने पर कादिर है क्या वो तुम्हारी तड़प देखकर तकदीर के फैसले बदल नहीं सकता? दुरूश्री पढ़ने से रिजक में बरकत होती है गरम पानी पीने से इनसान देर तक जवान रहता है नहार मूनीम गरम पानी पीने से दान्त मजबूत हो जाते है चावल खाने के बाद दूद ना पी है सरदर्द वाले पालक का इस्तमाल ना करे कूतेवा की कमी वाले धनिये का इस्तमाल ना करे सुरत वाक्या रुजाना मगरीब की नमास के बाद पढ़ी जाएगार में कभे गुर्बत नहीं आएगी हल्दी उमर भढ़ने की वज़ा से जिल्द पर जाहिर होने वाले असरात को कम करती है जिसकी वज़ा से आप जवान नजर आते हैं जो पानी फल खाया करें बजन कम हो जाएगा अमरूत खाने के एक गेंटा बाद तक पानी ना पी है कच्छी रोटी खाओगे तो बीमार पाड़ जाओगे ज्यादा देर जागने से अकल कम हो जाती है औरत रात को एक दूद का गलास लेकर इस पर साथ मर्तबा यार नूरों पाड़कर धाम करे चांद दिन अमल करे रंग खुबसूरत हो जाएगा सरसू का तेल अगर नाफ में लगाया जाए बालों की हुश्की दूर हो जाती है चेरा चमकदार हो जाता है हाजमा बहतर होता है नजर में बहतरी होती है जोडों के दर्द के लिए मुफीद है अगर सरसू को तेल से पौउं की मालिश की जाए ना कमर जुकेगी, ना जोडों में दर्द होगा, ना सर दर्द, ना दान दर्द, बुड़ापपा नहीं आएगा। सोते वकत अगर आपने पउंग के तल्वों पर तेल लगाया जाए, ये अमल शिपा और फिटनस का जरीया है। पाले के पतों का रास आंगों पर लगाने से नजर तेस होती है, धनिये का रास घंजपन पर लगाने से बाल आइस्ता आइस्ता आने शुरूर हो जाती है, दूद पलाने वाली ओरतें ठंडी चीजों का इस्तमाल काम से काम करें, तक्किये के बगैर सोने से कमर मजबूत होती है आड़ू खाने से नजर की कमजोरी दूर हो जाती है नमक से बनी गजा खाने से आपकी जिल्द को नुकसान पहुंचता है और आपका जिसम गुबारे की तरह पूल जाता है गार में रिजक की कमी महसूस हो या गार में बरकत ना हो जिसके सबाब हाथ तांग रहता हो इसके लिए ये अमल बहुत मुझरब है रात को इशा की नमाज के बाद अवल आहर 11 बार दरूश रिफ और 100 बार या वासियों पढ़ें और दुआ करें ये अमल 41 दिन ता करें इंशाला गार में बरकत होगी रिजक ज्यादा तदाद में हासिल होगा बरकत के लिए सब गार वाल कान की तमाम बिमारियों का बेहतरीन इलाज है दिन में किसी भी वक्त किया जा सकता है कान में कोई बिदवाई ढाल कर नहीं लेटना चाहिए कभी भी टांग पर टांग राकर सोने से नजर कमजोर हो जाती है जो ज़्यादा देर तक हमोश रहता है वो जहीन होता है हड़ियों पर गोच चरहने वाली तीन चीज़ें केला खाएं दूद पीएं और चावल खाएं गर में पृंदों का बोलना इस बात की निशानी है कि गार में कभी रिज़की तंगी नहीं होगी कलवंजी हर दर्द की दवा है सुआए मोत के इसकी कोई दवा नहीं मट्टी खाने से परहेस करें इसलिए के मट्टी खाना इसलाम में हराम है खजूर को नाच्टे में खाया करो ताके तुम्हारे अंदरूनी जरासीम का हात्मा हो चाए गार में कोई भी जानवर चाहे बिली हो खुता अगर बच्चे दे गार के मालिक दोलत मंद बना देता है कद्दू खाओ क्योंके ये सबजी दमाग को कुवद देती है जिस हाद तक हो सके लसन का इस्तमाल करो क्योंके ये सत्तर बिमारियों की दवा है अल्ला से मह कर आए तो समझ जाएं आपके गुर्दे नकारा हो गई है जब किसी को लिम्बू रासना आए तो लिम्बू के साथ थोड़ा से लसन का ले कोई पोदा मुर जाने लगे इसकी जड़ों में देही वाली लसी डाल दें थूक ज्यादा गड़ा आने लगे तो समझ जाएं ता सागु दाना एक कब दूद में पका कर सुबा शाम काएं चांद दिन के इस्तमाल से मेदे की कमजोरी दूर हो जाएगी हारिश और अलर्जी अत्म करने के लिए अदा किलो लिम्बू का रस नकाल कर चान लें फिर इसमें चोटी बोतल में जटून का तेल मलाकर मिक्स कार ल जाएं और रुजाना नहाने से 15 मिट पहले साट पर लगाएं बहुत तेजी से बाल उगना शुरू हो जाएंगे कमर दर्द से नजात के लिए एक ऐसा गदा बनवाएं जिसमें तीन फुट चोड़ा और चार फुट लंबा हो इसमें रुई की बजाएं चंद किलो साबब गंदम भार लें इस गदे पर सोने से थोड़े ही अर्से में कमर का दर्द हतम हो जाएगा जब रिजग में कमी आने लगे तो कसरत से अल्ला से अस्तखफार किया करें वुजू से शकल नमाज से अकल और कुरान से नसल पाक होती है जो रुजाना पानी ज्यादा इस्तमाल करता है ऐसा इनसान जल्दी बुरा नहीं होता रुजाना दूद पीने से इनसान का रंग हमेशा साफ रहता है जो कीरा रुजाना खाता है ऐसे इनसान 70 साल तक सांस की बिमारी नहीं होगी खांसी से छुटकारा चाते हैं थोड़ा सगुर कालियकरें खांसी से निजात मिल जाएगी बिंडी की सबजी खाने वाले लोगों का जिगर हमेशा अच्छा रहता है अगर दोलत मन्द होना चाहते हैं तो जो तुम्हारे पास माल है इसमें 10 फिसद सदका और गरीबों मस्कीनों को खाना खिलाना शुरू कर दें बोच जल दोलत मन्द हो जाएंगे दोलत बारिश की तरह बरसने लगेगी बक्री का दूद बदन के अलर्जी को हतम करता है बादनमा दाग दपे दूर करने के लिए क्रेले के चिलकों को पीस कर इसमें टिमार्टर का रस मिक्स काट के लगाएं दाग साफ हो जाएंगे नहार मुखजूर खाना आपका मिदा 70 साल तक मजबूत रहेगा कदू काट कर आंखों पर मसलो आपकी नजर तेज हो जाएगी अगर सांस पूलने की शकायत हो तो शर्बते संदल पानी के साथ पीते रहें ये बिमारी हतम हो जाएगी दांत का दर्द हो तो अलाची वाली चाए पीने से अफाका होता है ज्यादा मिठा इस्तमाल करने से पेट की चर्बी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है पाउं के तल्वों पर मालिश करने से आपको पुर्सकून नेंद आएगी बुरे जानवर का गोश्ट ना खाए इससे ताकत में कमी आती है अगर आप अपनी जिल्द को हमेशा तवाना रखना चाते हैं तो रुजाना दहीं खाना मत बूले दांद का दर्द हो तो अलाची वाली चाए पीने से अफाका होता है जो इनसान खाने के बाद गुड़ खा लेता है सारी जिन्दगी इसका हाफ़जा और मेदा कमजोर नहीं होगा औरत को हुआब में कुले बाल नजर आना इसकी जल्द जल्द शादी होने की निशानी है अचानक तेज बहार हो जाए चांद दाने सबस लाची के पानी में उबालें जब पानी आदा रहा जाए इसमें अड़के गुलाब शामिल करें मुरीज को पला दें ये पानी पीने से बहार के मुरीज में इतना पसीना आएके के बहार का जोड तूट चाएगा कच्ची रोटी मेदे में जखम पैदा करती है रुजाना दूद पीने से इनसान का रंग हमेशा साफ रहता है सूरच सबसे पहले जबान से निकलता है अपने नहाने वाले पानी में लिम्बू निचोर कर नहाया जाये तो आपकी जिल्द हुपसूरत और चमकदार नजर आएगी जो लोग गोश्ट का ज्यादा इस्तमाल करते हैं इनके बदन की जिल्द लटक जाती है सेब का मरबा दिल को ताक़ देता है और दिल के दर्द के लिए मुफीद है रुजाना हरी मिर्च की चटनी मना कर खाएं चेरे की जूरियां हतम हो जाएंगी सतारे और दोस्त एक जैसे होते हैं चाहे कितने ही तवील फासले पर हूँ इनकी रोशनी आप तक पहुँचती रहती है हर दूसरे दिन सागु दाना खाने की आदद बनाए सौंपली चाए रुजाना पिया करें जिस औरत का वज़न बर्ज गया है वो दाल चीनी का दाना रुजाना काए वज़न चंद दिनों में कम होना शुरू हो जाएगा मस्वाग जब भी करें जमीन पर मत रखें मस्वाग को जमीन पर रखने से इनसान जनून जैसे मर्ज में मुब्तला हो सकता है नहार मू अद्रक और लिम्बू का रस पानी में शामिल करकर पीलें बुड़े नहीं होंगे मुटापा नहीं आएगा आपका चेहरा जवान दिखाई देने लगेगा जिस औरत के चेहरे का रंग हराब हो या चेहरा बुड़ा नजर आने लगे वो बेसन में दो चीज़े मिलाकर चेहरा जवान दिखाई देगा बेसन दो चमच दूद चार चमच शहत एक चमच इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कारकर चेहरे पर लगा कर पंदरा मिट बाद चेहरे को साधा पानी से दो ले अगर चाहते हैं के जल्दी बुड़ापा ना आए खाने में पीसी हुई अद्रक का इस्तामाल शुरू कारते हैं जो हाली पेट सोता है उसकी उमर में कमी आती है कोई ऐसी बीमारी जो आपको चूएगी नहीं गर्मियों के अंदर नीम गर्म पानी पी लिया करें देहीं के साथ बादाम का उटाकत आ जाएगी सबस चाई में लसन शामिल कार के पीलो जिसम के हर हिसे में ताकत उबर आएगी रुजाना एक गाजर काने से एक गलास हून बनता है अगर आपके आँखों के आगे दुंदला नजर आने लगे नहार मूँ सुर्मा आँखों में डालने से आँखे ठीक हो जाती है बादाम का तेल बदन पर लगाने से जिल नर्म मुलाइम हो जाती है चांद घजाएं ऐसी हैं जो आपको बहुत ज़्यादा ताकत देती हैं देसीगी, बक्रे का गोश, चने की डाल, खुजूर, अनार, सेब, अंडा और अंजीर सबस चाहे में गुर डाल कर पीने से नवे साल तक चेहरे पर जुड़िया नहीं आएंगी जल दुबला होना चाते हैं, लिंबू का पानी पी लिया करें नाच्टे में और रात के खाने में, बन गोबी खाने से मुटापा जल्दी दूर हो जाता है दूद में जतून का तेल डाल कर पीने से चेहरे की रंगत निकर आती है कलवंजी को पीस कर दूद में हलका सा गरम करें और रात को सोने से कबल चेहरे पर मालिश करें रात को मक्षन खाने से जिल नर्म मुलाइम हो जाती है सब सेब खाने से बलेड कैंसर नहीं होता आम खाने से दिल की नाली खुल जाती है गर्म मक्षन इस्तमाल करने से पेड़ की चर्बी पिगलना शुरू हो जाती है अगर दिल की दर्कन अचानक तेज हो जाए नहार मुप्याज और शहत मलाकर खा लिया करें चीनी के बाद गुर्ट चकने से शुगर नहीं होगी जिस घर में फजूल हर्ची की जाती है वहां दोलत की तंगी होती है हल्दी बुरे चेहरे को जवान करती है कीरे का चिलका काट कर घर के कौनों में राक दिया जाए लाल बेक नजर नहीं आएंगे खजूर की गुठली चाटो दान का दर्द गाइब हो जाएगा एक हर्बुजे का चिलका पानी में उबाल कर शकल शामिल कार के गुर्दे के मरीज को पलाया जाए हर गैंटे के बाद पत्थरी हारी जो जाएगी जिस घर में चानवरों की तस्वीरे लगाई जाती है इस घर में रहमत के फिरिश्टे नहीं आते दूद पीकर मचली मत खाएं इससे जिल्द फटने का हद्शा है गोश्ट खाकर उपर से दूद नहीं पीना चाहिए इससे दांट में कीड़ा लाग जाता है खीरे में बदाम डाल कर चेहरे पलगाओ चेहरा जवा नज़र आएका किश्मिश खाओ आपकी थकावर दूर हो जाएगी मूग की बू दूर करनी है ग्लैसरीन मिले पानी से गरारा करना मुफीत है गी में कुछ नमक शामिल कारके मालिश करो बदन की हुश्की दूर हो जाएगी कभी भी केले के साथ पानी मत पीएं इससे मेदे में दर्द होने लगता है खाना पीने की कोई भी इश्या ज्यादा गर्म प्लास्टी के बड़तन में मट डालें इससे कैंसर होने का हत्रा है कमजोर हाजमे वाले अफराद केला बहुत नुकसान दे है केला बल्गम पैदा करता है बलैक हेड्स वीटमन ए के इस्तमाल से हत्म हो जाते है खाने के फौरण बाद नहाने से मेदे की बिमारी लग जाती है और दमे का भी हत्रा है नहार मूँ जबान पर लसन का पेस्ट लगाने से जबान पर चाले नहीं पड़ते बालों पर अंडे की जर्दी लगाओ बाल चमकदार और सिल्की हो जाएंगे नहीं के साथ शहत खाना सिहत के लिए बहुत मुफीद समझा जाता है हर इनसान के पास दो आप्शन होते हैं जैसे वो जिद्गी गुजा रहा है गुजारता रहे या पिर हिम्मत करे और बदल डाले अपनी जिद्गी को नाजरीन अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लें शुक्रिया